नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, आपके अपने YouTube channel innovation wifi study में आपका स्वागत है। Welcome to innovation wifi study. तो कैसे हैं आप? बढ़िया होंगे और आपकी तैयारी भी बढ़िया चल रही होगी। चलिए बहुत बढ़िया। सभी दोस्तों को मेरा नमस्कार, सभी दोस्तों को गुड मॉर्निंग, सभी दोस्तों को राम राम, सभी दोस्तों को मेरा ढेर सारा प्यार। तो सभी दोस्त आ जाइएगा, आज हम करने वाले हैं Chemistry के क्वेश्चंस, ठीक है ना। तो सभी दोस्तों को एक बार फिर गुड मॉर्निंग। सभी दोस्त जुड़ जाइएगा, जिसने भी शेयर नहीं किया ना तो एक बार क्लास को शेयर कर दीजिएगा। ओके, एक दो दिन आपकी ये ऑप्शन टाइप क्वेश्चंस की क्लास लग रही है, उसके बाद में आपकी थ्योरी वाली क्लासें स्टार्ट कर दी जाएगी दस बजे, ठीक है ना। चलिएगा पहला क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों। पहला क्वेश्चन है, प्राकृतिक गैस का दहन किस प्रकार का रासायनिक अभिक्रिया है? प्राकृतिक गैस का दहन किस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया है? चार ऑप्शंस हैं, इसमें जो आपका राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, यानी सी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दो नंबर क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, कॉपर चूर्ण को वायु में गर्म करने पर उसके सतह पर कॉपर ऑक्साइड की एक परत जमा हो जाती है और इस परत पर रंग कैसा है? यानी कॉपर चूर्ण को अगर हम वायु में गर्म करने पर उसकी सतह पर कॉपर ऑक्साइड की एक परत जमा हो जाएगी और इस परत का रंग कैसा होगा? तो काली, काला रंग होगा, यानी काली सतह होगी। ए ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दो तीन नंबर क्वेश्चन देखिएगा, साग सब्जियों का विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस प्रकार की अभिक्रिया है? साग सब्जियों का विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस अभिक्रिया का एग्जाम्पल है, उदाहरण है, ये आपको बताना है। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर रहेगा दोस्तों वो हो जाएगा ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, यानी बी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चार नंबर क्वेश्चन देखिएगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड का पीएच मान लगभग कितना होता है आपको बताना है। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड का जो पीएच मान होता है वो लगभग चौदह होता है, यानी डी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पांच नंबर क्वेश्चन देखिएगा, किस उदासीन यानी कोई भी उदासीन विलयन है, न्यूटन विलयन है, उसका पीएच मान आपको बताना है कितना होता है। तो कोई भी न्यूटन्स यानी उदासीन विलयन होता है उसका जो पीएच मान होता है वो सात होता है, ठीक है ना। छह नंबर क्वेश्चन देखिएगा, दांत का मसूरा किस पदार्थ का बना होता है जो काफी कठोर होता है? तो आपको पता है दांत का जो मसूड़ा होता है वो कैल्शियम फॉस्फेट का बना होता है, यानी बी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सात नंबर क्वेश्चन देखिएगा, इमली में कौन सा अम्ल पाया जाता है? इमली में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो इमली में टार्टरिक अम्ल पाया जाता है, यानी बी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आठ नंबर क्वेश्चन देखिएगा, उपचयन अपचयन अभिक्रिया को क्या कहते हैं? उपचयन और अपचयन अभिक्रिया दोनों अलग अलग नाम हैं, इसको किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो रेडॉक्स अभिक्रिया के नाम से जानते हैं। उपचयन अपचयन अभिक्रिया को हम रेडॉक्स अभिक्रिया भी बोलते हैं। नौ नंबर क्वेश्चन है, दानेदार जस्ता पर तनु सेल, सल्फ्यूरिक अम्ल डालने पर कौन सा गैस उत्सर्जित होता है? दानेदार जस्ते पर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल डालने पर कौन सा गैस उत्सर्जित होता है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर रहेगा हाइड्रोजन गैस उत्सर्जित होता है। ए ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दस नंबर क्वेश्चन देखिए दोस्तों, सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में पौधे CO2 और जल से अपना भोजन तैयार करते हैं, यानी ग्लूकोज तैयार करते हैं, यह कौन सी अभिक्रिया है? सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में पौधे CO2 और जल से अपना ग्लूकोज तैयार करते हैं, या मैं बोलूँ अपना भोजन तैयार करते हैं, यह कौन सी अभिक्रिया है? तो प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया है, यानी सी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ग्यारह नंबर देखिएगा, जिंक तथा लेड कॉपर की अपेक्षा कम क्रियाशील होते हैं या अधिक क्रियाशील होते हैं या समान क्रियाशील होते हैं या अन्य। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर रहेगा दोस्तों अधिक क्रियाशील होते हैं। जिंक और जो लेड होता है, सीसा होता है, वो कॉपर की अपेक्षा अधिक क्रियाशील होते हैं। बी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बारह नंबर क्वेश्चन देखिएगा, अंगूर का किण्वन करना एक एग्जाम्पल है, रासायनिक परिवर्तन है या भौतिक परिवर्तन है या रासायनिक और भौतिक दोनों है। तो अंगूर का किण्वन होना ये एग्जाम्पल है हमारा रासायनिक अभिक्रिया का, रासायनिक परिवर्तन का, ठीक है ना। तेरह नंबर क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, मैग्नीशियम के रिबन के दहन होने पर किस प्राकृतिक लौ का उत्सर्जन होता है? यानी मैग्नीशियम के रिबन के दहन होने पर कौन सी प्राकृतिक लौ का उत्सर्जन होता है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा श्वेत चमकदार, यानी सी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौदह नंबर क्वेश्चन देखिएगा, सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है? सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर रहेगा दोस्तों वो हो जाएगा एसिटिक अम्ल, यानी डी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से कौन विजातीय यौगिक है? विजातीय यौगिक यहाँ पे आपका चूज करना है, तो प्लास्टर ऑफ पेरिस है वो एक विजातीय यौगिक है, यानी ए ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन है, नींबू के रस का पीएच मान कितना होता है? लगभग में आपको आपको बताना है, तो 2.2 के करीब होता है, ठीक है ना। बी ऑप्शन यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, मधुमक्खी के डंक मारने पर किस पदार्थ से उपचार करना लाभकारी होता है? मधुमक्खी के डंक मारने पर किस पदार्थ से उपचार करना लाभकारी होता है? तो बेकिंग सोडे से अगर हम उपचार करेंगे तो ये हमारे लिए लाभकारी होगा। अठारह नंबर क्वेश्चन है, मुंह साफ करने के लिए किस प्रकार के मंजन का व्यवहार करना चाहिए जिससे कि दंत क्षय को रोका जा सके? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा क्षारकीय दंत मंजन का अगर हम उपयोग करेंगे तो ये दंत मंजन है वो हमारे लिए अच्छा रहेगा, यानी दंत क्षय को रोक देगा क्षारीय दंत मंजन। उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से कौन सा अधातु विद्युत का सुचालक होता है? कौन सा अधातु विद्युत का सुचालक होता है? तो ग्रेफाइट यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। बीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से कौन सी धातु चाकू से काटा जा सकता है? तो सोडियम है वो सोडियम धातु है वो चाकू से काटी जा सकती है।
इक्कीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, जस्ता के यौगिक हैं, जस्ता के यौगिक हैं तो जिंक ब्लेड यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। जस्ता के अयस्क हैं तो जिंक ब्लेड यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एलुमिना का विद्युत अपघटन करने पर एनोड पर कौन सी गैस जमा हो जाती है? एलुमिना का अगर हम विद्युत अपघटन करेंगे तो एनोड पर कौन सी गैस जमा हो जाएगी? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर रहेगा दोस्तों वो हो जाएगी ऑक्सीजन गैस, यानी डी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तेईस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, इस्पात में कितना प्रतिशत कार्बन पाया जाता है? इस्पात में कितने प्रतिशत कार्बन पाया जाता है? तो इस्पात में दो प्रतिशत कार्बन पाया जाता है, यानी सी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, कौन सी धातु जो अधिक ताप पर भी ऑक्सीजन से अभिक्रिया नहीं करती? ऐसी कौन सी धातु है जो अधिक ताप पर भी ऑक्सीजन से अभिक्रिया नहीं करती है? तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सोना, यानी बी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, कौन सा धातु जल में डालने पर तैरने लगता है? तो कौन सा ऐसा धातु है जो जल में डालने पर तैरने तैरने लगता है? तो कैल्शियम यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। छब्बीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, एक धातु के टुकड़े से पतले तार खींचे जा सकते हैं, यह धातु के किस गुणधर्म के लिए उत्तरदायी होता है? तो तन्यता, यानी ए ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी अधातु चमकीला है? कौन सी अधातु है और चमकीली भी है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर रहेगा दोस्तों वो हो जाएगा ब्रोमीन, यानी डी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, धातु के बर्तन में खाना बनाया जाता है क्योंकि यह ऊष्मा का सुचालक होता है। ए ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। धातु है, धातु के बर्तनों में खाना बनाया जाता है क्योंकि ये ऊष्मा के सुचालक होते हैं। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, कौन सी धातु जल से जल के साथ अभिक्रिया करती है? कौन सी ऐसी धातु है जो जल के साथ अभिक्रिया करती है? तो पोटेशियम धातु है वो जल के साथ अभिक्रिया करती है। बी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, आयनिक यौगिक के गलनांक एवं क्वथनांक, आयनिक यौगिक के गलनांक एवं क्वथनांक क्रमशः उच्च होते हैं, यानी बी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आशा करता हूँ दोस्तों आज हमने Chemistry के तीस क्वेश्चंस किए हैं, सारे के सारे आपको समझ में आ गए होंगे। अगर कोई भी क्वेश्चंस में आपको डाउट लगती है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, जैसे ही नेक्स्ट क्लास होगी उस क्लास में आपके डाउट को क्लियर कर दिया जाएगा, ठीक है ना। और दो चार दिनों में आपकी दस बजे थ्योरी वाली क्लासें स्टार्ट हो जाएगी और ये जो ऑप्शन टाइप क्वेश्चनों की क्लास है ये शाम सात बजे आपकी हो जाएगी। शाम सात बजे ऑप्शन टाइप क्लासें, सुबह दस बजे आपकी थ्योरी वाली क्लासें यानी बायोलॉजी की क्लासें लगनी स्टार्ट हो जाएगी। ओके, बात आ गई ना समझ में? तो आज की क्लास में हम इतना ही करेंगे, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक जय हिंद जय भारत।